हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। तो आज दोस्तों उत्तराखंड गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करने वाले जो छात्र छात्राएँ हैं उनके लिए थोड़ा सा एक बैड न्यूज़ है कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने 8 भर्ती परीक्षाओं पर लगाई है रोक। फिलहाल दोस्तों आयोग के पास में अध्यक्ष भी नहीं है। आपको पता है कि आयोग के अध्यक्ष एस राजू जी इस्तीफा दे चुके हैं। इसी के साथ साथ परीक्षा नियंत्रक की कमी के कारण और स्टाफ की कमी के कारण अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने आगामी 8 भर्ती परीक्षाओं पर रोक लगा दी है तथा अभी तक यह रोक आपकी कितने लंबे समय तक चलेगी इसके बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। फिलहाल दोस्तों न्यूज़ के बारे में बात कर लेते हैं, फिर अन्य पॉइंटों के बारे में भी बात कर लेंगे। आप टाइटल देख सकते हैं, उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने 8 भर्ती परीक्षाओं पर लगाई रोक। इस्तीफा देने से पहले अध्यक्ष ने शासन को भेजा भर्ती रोकने का पत्र। आपको बताया दोस्तों वीडीओ वीपीडीओ भर्ती मामले में जांच चल रही है, एसटीएफ के द्वारा जांच चल रही है और कई लोगों को पकड़ा गया है, कई रुपये वसूल किए गए तथा आगे भी यह जांच प्रकरण चलते रहने वाला है और इसमें कई बड़े-बड़े लोगों का हाथ होने की संभावनाएं भी देखी जा रही हैं। इसी को देखते हुए तथा भर्ती परीक्षाओं में शुचिता को देखते हुए, क्योंकि आयोग पिछले जो वीडियो वीडियो वाला एग्जाम है उसमें कहीं ना कहीं एक बहुत एक आप ये कह सकते हैं कि सोशल मीडिया तक उस पेपर वायरल की खबरें जा रही हैं, टेलीग्राम में ये सारी चीज़ें आपने न्यूज़पेपर्स में पढ़ ली होंगी, ठीक है। तो उसी के रिगार्डिंगली यहाँ पे इस्तीफा देने से पहले अध्यक्ष ने शासन को भेजा भर्ती रोकने का प्रस्ताव। पेपर लीक प्रकरण में विवादों से घिरे अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने समूह गाँव की फॉरेस्ट गार्ड भर्ती परीक्षा, पटवारी, लेखपाल, पुलिस कांस्टेबल समेत 4200 पदों पर होने वाली 8 भर्ती परीक्षाओं पर रोक लगा दी है दोस्तों, जिसमें आपका फॉरेस्ट गार्ड है, पटवारी लेखपाल है, पुलिस कांस्टेबल है, पुलिस एसआई है, लैब असिस्टेंट है, सहायक लेखाकार का एग्जाम है, उत्तराखंड जेई भर्ती का एग्जाम है और गन्ना पर्यवेक्षक की भर्ती है। इस्तीफा देने से पहले नाराज अध्यक्ष एस राजू ने आगामी भर्तियों की 8 परीक्षाओं पर रोक का पत्र शासन को भेजा है। पत्र में उन्होंने कहा है कि इन भर्तियों को रोकने के लिए उनके पास पिछले 8 महीने से या कराने के लिए उनके पास पिछले 8 महीने से परीक्षा नियंत्रक नहीं है। जब तक शासन परीक्षा नियंत्रक तैनात नहीं करता है तब तक परीक्षाएं नहीं हो पाएंगी। दिसंबर में परीक्षा नियंत्रक नारायण सिंह डांगी सेवानिवृत्त हो चुके हैं। काम चलाऊ व्यवस्था के तहत फिलहाल सचिव के पास ही परीक्षा नियंत्रक की जिम्मेदारी है। चुनाव से पहले सरकार ने 20,000 भर्तियों पर भर्तियों का लक्ष्य रखा था। इस लक्ष्य के सापेक्ष समूह गांव के करीब 4200 पदों के लिए अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने विज्ञप्तियां निकाली थी। सभी की आवेदन प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। वन विभाग, पुलिस, राजस्व विभाग, ऊर्जा निगमों सहित विभिन्न विभागों की इन भर्तियों के लिए आयोग के पास में परीक्षा नियंत्रक नहीं है दोस्तों। यानी कि जब तक परीक्षा नियंत्रक की नियुक्ति नहीं होती है तब तक अधीनस्थ सेवा चयन आयोग कोई भी एग्जाम कराने वाला नहीं है। साथ ही दोस्तों जब तक अध्यक्ष की भी नियुक्ति नहीं हो जाती है तब तक भी शायद मुश्किल ही कोई एग्जाम आपके होंगे, या तो फिर कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त करना पड़ेगा तब आपके एग्जाम्स हो सकते हैं। और परीक्षा नियंत्रक तो दोस्तों चाहिए ही चाहिए, ठीक है। तो ये है दोस्तों आपके थोड़ा सा एक बैड न्यूज़ है कि यह भर्ती परीक्षाएँ कब तक लटकी रहेंगी, इसका अभी कुछ नहीं कहा जा सकता है। अगर गवर्नमेंट जल्द से जल्द परीक्षा नियंत्रक की नियुक्ति कर देती है तो जल्द से जल्द आपके एग्जाम होने की संभावनाएँ हैं, लेकिन थोड़ा सा दोस्तों डिले आपका एग्जाम पेपर्स में अब होगा। अगस्त में अभी फिलहाल आपका कोई भी एग्जाम नहीं होने वाला है और सितंबर में जो आपका पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम पेपर था और साथ ही फॉरेस्ट गार्ड का जो एग्जाम पेपर सितंबर में होना था, उनका भी होना कहीं ना कहीं मुश्किल सा लग रहा है, क्योंकि अध्यक्ष साहब इस्तीफा दे चुके हैं और एक लेटर भी जारी कर चुके हैं कि जब तक परीक्षा नियंत्रक की नियुक्ति नहीं होगी तब तक आपका कोई भी भर्ती आगे नहीं कराई जाएगी, ठीक है। तीन लाख युवाओं को था परीक्षा का इंतजार। पटवारी, लेखपाल, पुलिस कांस्टेबल, फॉरेस्ट गार्ड, सहायक लेखाकार, एग्जाम जैसी परीक्षाएँ ऐसी है जिनके लिए बड़ी संख्या में युवाओं ने आवेदन किए हैं। पिछले छः महीने में इन भर्तियों की परीक्षा होने की उम्मीद थी। बताया जा रहा है कि इन 8 भर्ती परीक्षाओं का तीन लाख से ज़्यादा युवाओं को इंतजार है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों एस राजू जी ने भी एक स्टेटमेंट दिया हुआ है कि हमने सभी आगामी भर्तियों की परीक्षाओं पर रोक लगा दी है, नया परीक्षा नियंत्रक आने के बाद ही भर्तियाँ शुरू होंगी। और नीचे शैलेश बगौली जो सचिव कार्मिक एवं सतर्कता है, उनका ये कहना है कि आयोग की ओर से अभी कार्मिक को कोई भी ऐसा पत्र प्राप्त नहीं हुआ है, परीक्षा नियंत्रक पद पर तैनाती के लिए प्रक्रिया चल रही है। तो ये है दोस्तों आपका आज की न्यूज़। तो ऐसी बात नहीं है दोस्तों आपके एग्जाम नहीं होंगे, लेकिन थोड़ा सा डिले होंगे, तो आप लोग तैयारियां करते रहें। ऐसा बिल्कुल ना सोचें कि यार अब तो बहुत लंबा समय हो गया है, हम तैयारी कर रहे हैं, पेपर कब होंगे, ऐसे धांधली हो जा रही है। तो ये चीज़ें दोस्तों देखिए पार्ट ऑफ एग्जाम पेपर्स हैं, हर स्टेट में ये चीज़ें होती हैं। उत्तराखंड ही नहीं, आप उत्तर प्रदेश में देखिए इससे भी बड़े बड़े केसेज होते हैं, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में भी ऐसा बहुत बार हो चुका है, बिहार वगैरह वगैरह बहुत बहुत सारे स्टेटों में ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं कि परीक्षाएं थोड़ा डिले हो जाती हैं या परीक्षाएं नहीं हो पाती हैं। बीच में आपने देखा होगा यूके ट्रिपल एस सी ने लगभग लगभग एक साल तक कोई भी परीक्षा नहीं कराई थी, लेकिन उसके बाद में जब परीक्षाएँ कराई तो एक साथ कराई और काफ़ी सारे युवाओं को रोज़गार मिलने की भी संभावनाएं थी, लेकिन उसमें वीडियो वीडियो वाला जो प्रकरण हुआ उसके चक्कर में अभी सारा मामला अटका हुआ है। इसलिए आप लोग ऐसा मत सोचिए कि यार पेपर होंगे या नहीं होंगे, कहीं अगले साल तो नहीं होंगे। तो पेपर होंगे दोस्तों आपके, कभी ना कभी तो ज़रूर होंगे, इसलिए आप लोग तैयारी भी करते रहें अपनी, ठीक है, ताकि एग्जामिने एग्जामिनेशन की डेट जब भी आए तब तक आपकी तैयारी पूरी हो चुके और आप वहाँ पर अच्छा आ, आ, मतलब स्कोर करके अपना सिलेक्शन ले सकें। तो ऐसा बिल्कुल मत सोचिएगा कि यार एग्जाम पेपर होंगे नहीं होंगे, हम लोग तो पढ़ रहे हैं, क्या होगा क्या नहीं होगा। देखिए थोड़ा सा दोस्तों समय लगता है, गवर्नमेंट जॉब जो कहते हैं ना कि मिलना थोड़ा सा एक कठिन प्रक्रिया है। ये प्रक्रिया मेहनत की दृष्टि से उतनी कठिन नहीं है जितनी कठिन इसको शासन या फिर जो हमारा बोर्ड है जो एग्जामिनेशन कराता है वो बनाता है, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा सा पेशेंस ज़रूरी होता है गवर्नमेंट जॉब्स के लिए। और हर एग्जाम में आज से पहले भी बहुत बार ऐसा हुआ है और आगे भी आपको ऐसा देखने को मिलेगा कि आपके एग्जाम्स डिले होते हैं, पेपर होते हैं कैंसिल हो जाते हैं, पेपर होते हैं धांधली हो जाती है, कोर्ट में मैटर चलता है, फिर एक डेढ़ साल बाद उसका कंक्लूजन निकलता है। तो ये पार्ट ऑफ प्रोसेस है दोस्तों, ये चीज़ें चलती रहती हैं। लगभग लगभग पाँच भर्तियों में से हर एक भर्ती में ऐसा होता है और ख़ासकर उस भर्ती में ऐसा होता है जिस भर्ती में नंबर ऑफ सिलेक्शंस बहुत ज़्यादा होते हैं या नंबर ऑफ पोस्टेस बहुत ज़्यादा होती है। और इसी के साथ साथ ऐसी भर्तियों में भी ऐसा होता है जहाँ पर आपका भर्तियाँ बहुत लंबे समय के बाद आती हैं, ठीक है। तो इसलिए आप लोग बिल्कुल अपना पेशेंस बनाए हुए रखें दोस्तों, तैयारी करते रहें, पेपर आपके जल्द ज़रूर होंगे। ऐसा नहीं है कि आपके एग्जाम पेपर नहीं होंगे, कुछ समय के लिए क्षणिक या रोक लगाई गई है। काफ़ी लोगों के मुझे सुबह से मैसेजेस आ चुके हैं कि यार सर अब तो एग्जाम होंगे ही नहीं, हम कैसे करें। एग्जाम होंगे दोस्तों, ऐसा ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि एग्जाम नहीं होंगे, बस सिर्फ ये लगा है कि जब तक परीक्षा नियंत्रक की नियुक्ति नहीं होती है तब तक कोई एग्जाम नहीं हो पाएगा। तो जैसे ही परीक्षा नियंत्रक की नियुक्ति हो जाएगी वैसे ही आपका एग्जाम्स हो जाएंगे। और जो आयोग ने एग्जाम कैलेंडर दिया हुआ था, अगर परीक्षा नियंत्रक की नियुक्ति हो जाती है जल्द से जल्द तो फिर उसी उसी परिप्रेक्ष्य में आप लोगों का एग्जाम भी होने शुरू हो जाएंगे। अभी आपके अध्यक्ष की भी नियुक्ति होनी है, परीक्षा नियंत्रक की नियुक्ति होनी है, उसी के बाद एग्जामिनेशन होने की पॉसिबिलिटी है। इसी के साथ साथ दोस्तों बहुत सारे लोगों का कमेंट आ रहा है कि सर वीडीओ वीपीडीओ भर्ती का क्या होगा। तो दोस्तों मैं आपको पहले भी बता चुका हूं और अभी फिर से बता रहा हूं, फिलहाल एसटीएफ को जांच पूरी करने दीजिए, उसी के बाद में एक निर्णय पर पहुंचा जा सकेगा कि इस भर्ती का क्या होगा। कनिष्ठ सहायक के बारे में भी कुछ अभ्यर्थी पूछ रहे हैं, तो कनिष्ठ सहायक का रिजल्ट दोस्तों जैसा कि आपको बताया कि आयोग के द्वारा कहा गया था कि अगस्त में निकाल दिया जाएगा, लेकिन अभी तक इसकी कोई भी खबर नहीं है कि कब तक इसका फाइनल रिजल्ट निकाला जाएगा, क्योंकि इसके बाद में इसका डीबी भी होना है और कनिष्ठ सहायक भर्ती में भी आयोग हो सकता है कि अपने तरफ से कुछ ऐसे जांच कर रहा हो या कुछ चीज़ें ढूंढ रहा हो, खगोल रहा हो, तो इसीलिए हो सकता है कि कनिष्ठ सहायक भर्ती का रिजल्ट अभी अभी तक दोस्तों नहीं निकाला गया, ठीक है। और वन दरोगा भर्ती परीक्षा का रिजल्ट भी अभ्यर्थी कहते थे, तो वन दरोगा की भर्ती परीक्षा में दोस्तों अभी थोड़ा सा संशय बना हुआ है। जैसे कि आपने एग्जाम में भी देखा होगा कि एसटीएफ के तार वन दरोगा भर्ती तक भी पहुंच रहे हैं, कुछ अभ्यर्थियों की जांच करने के लिए आयोग ने खुद से दिया हुआ है, तो तब तक भर्ती का रिजल्ट आना थोड़ा थोड़ा सा दोस्तों आपका टफ रहेगा, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों फिलहाल आप लोग तैयारी करते रहें, ऐसा मत सोचें कि यार एग्जाम नहीं होंगे तो मैं तैयारी मैं ढील छोड़ देता हूँ या छोड़ देती हूँ, मैं बाद में पढ़ लूँगी जब डेट आएगा, या पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है। ऐसी चीज़ें दोस्तों होती हैं अक्सर कि जब आप तैयारी में एक फ़्लो में होते हैं और अचानक से ऐसी चीज़ें होती हैं, पेपर लीक का प्रकरण आ रहा है, लड़कों को मेहनत करने के बाद भी ज्वाइनिंग नहीं मिल रही है, या पेपर आप का पेपर होने की जस्ट डेट आने वाली है और आयोग पे एग्जाम नहीं करवा रहा है, तो थोड़ा सा डिमोटिवेशन होता है। लेकिन वही डिमोटिवेशन दोस्तों आपकी सक्सेस में एक अहम भूमिका निभाता है, क्योंकि आपको इन्हीं चीज़ों से लड़कर एक सरकारी कर्मचारी बनना होता है और वहाँ पर आपको अपनी सुविधाएं प्रदान करनी होती है। तो इसलिए आप लोग बिल्कुल निसंकोच दोस्तों तैयारी करते रहें और जल्द से जल्द आपके एग्जाम होने की संभावनाएं भी हो जाएंगी। फिलहाल कुछ समय के लिए दोस्तों रोक लग गई है, लेकिन आने वाले समय में आपके एग्जामिनेशन जरूर होंगे। बाकी आप लोगों की दोस्तों इस बारे में क्या राय है आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। आप किसको एज ए सचिव मतलब अध्यक्ष के रूप में देखना चाहेंगे, ये एक बड़ा सवाल है। आजकल बहुत अभ्यर्थी लगातार मुझसे भी एक सवाल पूछ रहे हैं कि अध्यक्ष कौन होना चाहिए। तो देखिए वो तो हमारा काम है नहीं, वो ऊपर शासन में बैठे हुए लोगों का काम है, लेकिन फिर भी देखते हैं कौन नया अध्यक्ष होता है। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you, thanks for watching video, see you next time, धन्यवाद।